नमस्कार दोस्तों, Edupharmacy चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Cefakind 500 Tablet के बारे में। तो चलिए वीडियो हम शुरू कर लेते हैं। इस दवा का कंटेंट है Cefuroxime, जो कि 500 mg पर है और यहाँ 10 टैबलेट की स्ट्रिप पर आने वाली एक दवा है जो कॉस्ट करती है चार सौ रुपये और इस दवा को मार्केटेड किया जाता है मैनकाइंड फार्मा द्वारा। तो चलिए एक एक कर हम इसके फ़ायदों के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, Cefakind 500 Tablet का कंटेंट हमने जैसे कि आपको बताया Cefuroxime है, जो कि सिफेलोस्पोरिन ग्रुप का एंटीबायोटिक है, जिसका उपयोग डॉक्टर द्वारा बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। यह दवा निमोनिया जैसी समस्या में दी जाती है, जो कि फेफड़ों से जुड़ा संक्रमण है। साथ ही टॉन्सिलाइटिस जैसी समस्या में भी इस दवा का अच्छा रिजल्ट मिलता है। टॉन्सिलाइटिस गले से जुड़ा संक्रमण होता है। इसके वजह से बोलने, पानी पीने, खाना खाने या अन्य बहुत सी समस्या आपको फेस करनी पड़ सकती है। तो दोस्तों, टॉन्सिलाइटिस की अगर समस्या बढ़ जाए तो उसे ठीक करने के लिए यह दवा डॉक्टर द्वारा रिकमेंड की जा सकती है। साथ ही इस दवा का उपयोग गंभीर बैक्टीरियल इन्फेक्शन में किया जाता है, क्योंकि यह एक स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक दवा है। जब अन्य एंटीबायोटिक दवा से अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता तब भी इसे डॉक्टर द्वारा दिया जा सकता है। Cefakind tablet का उपयोग गोनोरिया जैसी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी किया जाता है। इसके सिम्टम्स हैं यूरिन करते वक्त दर्द होना, पेनिस या वजाइना से डिस्चार्ज होना, पुरुषों में टेस्टिकुलर पेन होना या वुमेन में लोअर स्टमक में दर्द होना। इसके अलावा यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की समस्या होती है, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में यूटीआई भी कहते हैं, उसे ठीक करने के लिए भी इस दवा को डॉक्टर द्वारा दिया जा सकता है। या साइनस जैसी समस्या में, इसके अलावा कान, त्वचा, बोन्स, जॉइंट के या अन्य संक्रमण को ठीक करने के लिए इस दवा को दिया जाता है। Cefuroxime tablet का उपयोग सर्जरी के दौरान संक्रमण को रोकने के लिए भी किया जा सकता है डॉक्टर द्वारा। दोस्तों, और भी काफ़ी सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही इस दवा के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं जो हर कंडीशन में नहीं होते हैं, माइनर कंडीशन में होते हैं, जैसे कि उल्टी, दस्त लगना, नौसिया, एलर्जिक रिएक्शन, पेट दर्द होना या इसके अलावा अन्य अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिएगा। इस दवा के जो डोज हैं वहाँ पूरे तरह से तो आपके कंडीशन और डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करते हैं, लेकिन नॉर्मली इस दवा को अडल्ट में, बड़ों में एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है और कम एज है तो ढाई सौ एम जी सुबह और ढाई सौ एम जी शाम को लेने की सलाह दी जा सकती है। कब तक लेना है, कितने दिनों तक लेना है, यहाँ आपकी कंडीशन और डॉक्टर के ऊपर पूरे तरह से डिपेंड करता है। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है, इस दवा को आपको खुद से बिल्कुल भी सेवन नहीं करना है जब तक आपके डॉक्टर इसे लेने की एडवाइस ना देते हों। दोस्तों, वैसे तो आपको Cefakind 500 Tablet किसी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हो जाती है, लेकिन अगर आपको यहाँ दवा मेडिकल स्टोर पर नहीं मिल पाती है तो इसके अलावा आप पल्मोसेफ 500 Tablet या जेफ्यू 500 Tablet ब्रांड नेम से आपको दवा मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध हो जाती है। और दोस्तों, एक बात का आपको विशेष ध्यान रखना है, जब आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं उस वक्त अगर आपकी पहले से अन्य कोई दवाइयाँ चल रही हो या कोई प्रॉब्लम हो तो उस बारे में आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बता दीजिएगा। होप आपको हमारे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो। अगर आपको इस दवा से जुड़े कोई भी प्रश्न हमसे पूछना हो तो comment के माध्यम से आप हमसे पूछ सकते हैं। आपके क्वेश्चन का हम जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए और अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।